हेलो दोस्तों नमस्कार दोस्तों देखी बात करेंगे यहाँ पर बीड प्रवेस परिच्छा जो कि आपकी हो चुकी है 15 अपरेल को दोस्तों और यह परिच्छा कौन कंडेक्ट करा रहा था आप लोग जानते हैं रुहेल खंड बोर्ड करवा रहा था रुहेल खंड यानि मा पर बात करने वाले हैं ठीक है और यहां पर देखिए यह भी आप जानेगे कि विश्च्व विद्याले की जो लिस्ट है कौन-कौन से विश्च्व विद्याले सामिल है इस लिस्ट में वह भी मैं आपसे बात करने वाला हूँ तो इस पूरी विडियो का एंड तक हैं तो दोस्तों यहां पर बात करेंगे कि देखिए बोर्ड ने यह कहा है कि हर सीट में दो से जादा यानि दो से तीन कंडिडिट हर सीट में दावेदार है ठीक है इस बार जो मैं पूरी ऑथेंटिक निउस आपको दूंगा जो कि बोर्ड ने बताया है कि कितने फॉर्म सामील हुए वो टोटल आपकी जो कंडिडिट है वो 5,6600,000 कंडिडिटों ने परिक्षा दी ऑर इसमें जो फार्म भरे गए थे द।ोस्तों वह फार्म भरे गए थे 9,000,000 फारम भरे गए थे जिसमें से इसे 5,60,000 अब्यार्टियु ने परिक्षा दी है ठीक है उसी प्र प्रदेश भर में 2210 कॉलेज हैं और सीटों की बात की जाए तो सीटों की बात की जाए तो 1,96,000 सीटे हैं और पिछले साल क्या था कि जो प्राइवेट कॉलेजे थे उनमें बहुत सारी सीटें खाली रह गई थी इस बार बोर्ड ने बोला है कि हो सकता है कि जो प्राइवेट कॉलेजेज हैं उनकी सीटें ना खाली रहें ठीक है क्योंकि उमेद से जादा फॉर्म भड़ चुके थे और एक्जाम भी काफी बच्चों ने दिये ठीक है इस प्रकार आप यह समझ लिजे कि जो बीड पिरवे बच्चों ने नो लाक नो लाक नो हजार दोसो नौ बच्चों ने परिच्छा में आवेदन किया था जिससे की साड़े पांच लाक मैंने इससे पहले वीडियों बताया हुआ था अप्रॉक्स साड़े पांच लाक यह नहीं 5.6 एक्जुट एक्च्वल डाटा है वो है पा खाल तो लेकिन जो प्रतम प्राथमिक्ता दी जाएगी वो सरकारी को दी जाएगी यह नि जो पहले गॉर्मेंट कोलेज हैं वो दावेदार रहेंगे तो दोस्तों इस प्रकार बोल्ड कहता है कि जो पिछली बार परिच्छा हुई थी उसमें नीजी कॉलेज जो प्राइविट कॉलेज थे उसमें सीटें काफी खाली रह गई थी मगर इस बार ऐसा कुछ नहीं होने वाला है सीटें नहीं खाली रह पाएंगी क्योंकि यह जो इस बार फारम इतनी ज़्यादा भर गए और इतनी ज़्यादा एक्जाम दिये कंडिडेटों ने यह पहली बार हुआ है तो यह इसलिए हुआ है कि बोर्ड द्वारा पहले चर्चा चल रही थी कि जो बीर्ड प्रटाई की बीर्ड चार साल होने की चर्चा को लेकर के इतनी बड़ी तादाद में फारम आए ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर आपने यह जाना कि प्रतेक सीट पर दो से तीन कंडिडेट क्या कर रहे हैं दावेदार हैं ठीक है ना प्रतेक एक सीट के लिए अच्छा आप यहाँ पर यह समझ लीजे कि जो सरकारी कॉलेजेज हैं वो आपको कैसे मिलेंगे और क्या प्रक्रिया होगी यह मैं आपको अगली वीडियो में बता दूँगा और कौन-कौन से कॉलेजेज हैं जो की आपके लिए वड़िया रहेंगे आपके लिए नियर हो जाएंगे मैंने आपको विश्विद्याले की जो सीट है वो मैंने लिस्ट बताई भी थी कि मैं आपको दिखाऊंगा तो चलिए वो देख लीजे विश्विद्याले कौन-कौन से सामिल है तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो मात्मा जोतिबा फुले रुहेल खंड यहां पर डाक्टर राम मनोहर लुहिया अवद विश्विद्याले ठीक है जो की अहुद्या में है ठीक है और यहां पर बात करेंगे अधिरी चरण सिंग विश्विद्याले और यहां पर बात करेंगे बुंदेल खंड विश्विद्याले जहां सी और यहां पर सात्मा है म महात्मागांधी कशी विद्यया पीड विश्विद्याले वहीं वीर बहाद्डीर सिंघ पूर्वान के ज्वाणपुरं ज्वान जो हो है वह दीन दयाल उपाद्यास गोरक पूर्ण को ठीक है और सियस्जुमिन उविश्टी कानपूर से यानि छत्रपति साउजी महराज इनिवर्सेटी बारवां है इलाबाद राज्य विश्विद्याले प्रियाग राज तीरवा है जननायक चंद्रसेखर विश्विद्याले बलिया ठीक है और नेक्स्ट अगला है सिधार्त विश्विद्याले कपिलवस्तु सिधार्त नगर ठीक है पंद्रवा आपका है मोहिनुद्दीन चित्सी उर्दू अर्भी फालसी विश्विद्याले लखनव ठीक है विश्व विद्याले की जो लिस्ट है वो मैंने आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दी आप समझ लिए कि 16 विश्व विद्याले हैं जो की विश्व विद्याले संबंदित हैं इस परिच्छा से बीड़ परवेश सहीं यूँक्त परिच्छा से जो की सत्र आपका है 2019 से 2021 का ठीक है तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा क्योंकि इसमें मैंने सारे विश्व विद्याले बता रखे हैं ठीक है और आने वाली वीडियो में जो इन विश्व विद्यालों से रिलेट जो कॉलेजेज हैं वो कॉलेजेज आपको मैं वीडियो के मादन से बता दूगा ठीक है धन्नवाद वीडियो देखने के लिए आपका दिन शुब मिलते नेक्स वीडियो में